हेलो एवरिवन तो आज हम यह देखेंगे वेलकम तू मायो केसन स्टडी आज हम यह पढ़ने वाले हैं कि एक लाइन में रे में और लाइन सेग्मेंट में क्या डिफरेंस होता है यह तीन वर्ड आप अलग-अलग बहुत बार सुनते होंगे ठीक है इन तीनों के बीच में क् वीडियो में लाइन क्या है एक ब्रेथलेस लेंथ है ऐसा लेंथ जिसका कोई भी ब्रेथ नहीं है इसकी चोड़ाई नहीं होती इसकी सिर्फ लेंथ होती है ठीक है उससे क्या कहते है लाइन अब यह लाइन कितना लंबा होता है कोई भी लाइन किसी भी लाइन का आप लें direction में चला जाता है मतलब कि steering membrane यह कहा नहीं होता है यह इन finite से अफाइनए होता है ठीक है और इस direction में यह कहां तक जा रहा होता हो भी हमें पता नहीं होता हम एक चोटा सा पार्ड देख पाते है ठीक है अब ऐसे लाइन को आप copy पे paper पे draw नहीं कर सकते ठीक है तो हम इसे draw करने के लिए symbol का use करते हैं यह हम arrow देते हैं यह हमने line खिच दिया और इस direction में एक arrow दे दिया इसका मतलब यह है कि इस direction में infinite तक produce हुआ हुआ है ठीक है और इस direction में भी एक arrow दे दिया ताकि इससे यह पता चले कि इस direction में यह infinite तक जा रहा है यह line ठीक है actually इतने बड़े line को जो infinite से आ रहा हो इस direction में और infinite तक जा रहा हो इस direction में ठीक है ऐसे line को तो हम paper पे draw कर ही नहीं सकते इतने बड़े line को paper तो हमारा काफी चोटा होता है ठीक है तो ऐसे line को ऐसे symbol की तरह हम denote करते हैं कि एक line खीच दिया दोनों तरफ से arrow लगा दिया मतलब यह होता है कि यह दोनों side से infinite तक produced है ठीक है तो इसका यह definition है a line is a breathless length it can be produced indefinitely in both direction यह मतलब दोनों direction में infinite तक produce किया जा सकता है ठीक है इसे denote करते हैं यहाँ पे a b ठीक है तो इसे हम denote करते हैं a b और उसके उपर यह ऐसा arrow लगाते हैं ठीक है किसी भी line को आपको denote करना हो तो आप ऐसे denote करेंगे उसका नाम लिखेंगे a b p q होगा तो p q जो भी उसका नाम होगा ठीक है वो alphabet लिखेंगे और उसके उपर यह दो direction वाला आप arrow लगाएंगे तो आपने यह इस line को denote कर दिया है ठीक है अब ray देखते हैं क्या होता है a ray is the part of a line ray जो है यह line का ही एक part है which has one end point अब suppose कि यह आपका line था ठीक है इसे आपने दो part में cut कर दिया तो इधर जो यह बचा यह वाला part इसको हम बोलेंगे ray उसी तरह इधर भी एक part बचा इसे भी हम कहेंगे ray line कहां से आ रहा था इस direction में और कहां तक जा रहा था यह हमें पता नहीं है लेकिन ray में यह हमें पता होता है कि यह यह वाला जो point है इस point से start हुआ है और इधर infinite तक जा रहा है ठीक है इधर infinite तक जा रहा है लेकिन यहां का हमें पता है कि यह यहीं से start हुआ है ठीक है और यह वाले ray की बात करते है तो यह इस point से start होकर इधर इस direction में infinite तक जा रहा है मतलब रे में एक जो point होता है वो fix होता है थीक है? वहाँ से रे एक direction में infinite तक produced होता है थीक है? It can be produced indefinitely in one direction ये एक direction में indefinitely यानि infinite तक अनंत तक थीक है जिसकी कोई सीमा नहुई से produce किया जा सकता है यानि ये point इसका end point होता है इसे terminating point भी आप कह सकते हैं terminate terminating point terminating point का मतलब होता है ending point ठीक है to end ठीक है या to stop को terminate कहते हैं तो ray के पास एक end point होता है और line जो अभी हमने पढ़ा उसके पास कोई भी end point नहीं होता है, यह कहां से सुरू हो रहा है, कहां खतम हो रहा है, यह information नहीं होती है हमारे पास, तो इसमें कोई भी end point नहीं होता है, range होता है, उसमें एक end point होता है, ठीक है, one end point होते हैं, तो array is a part of line which has one end point, I hope आपको definition clear हो गई होगी, अब line segment, the shortest distance between two points is called line segment, यह basically, एक definite certain point से start होकर, एक certain point पे खतम हो जाने वाला line जो होता है, उसे line segment कहते हैं, यानि यह a से सुरू हुआ और यह पिछले वाले array की तरह और line की तरह infinite तक नहीं जा रहा है, यह a से सुरू हुआ है और b तक खतम हो गया, ठीक है, यानि यह इस fix point से सुरू होकर, इस fix point तक खतम हो जा रहा है, यह भी इसका end point है और यह भी इसका end point है, ऐसे line को हम line segment कहते हैं, ठीक है, यानि जिसका दो end point हो, it has two end points, यानि यह किसी खास point से start होता हो, और किसी खास point पे end होता हो, उसे कहते है, line segment, ठीक है, यह भी इसलिए इसे pq बोल देते हैं, ठीक है, यह pq, तो pq जो line है, वो line segment इसे कहेंगे actually, इसे line नहीं कहेंगे, ठीक है, एक चीज मैं बोल गया, रे को कैसे denote करते हैं, रे को आपको denote करना हो, तो आप, यहां से suppose यह एक रे है, ठीक है, तो यहां से इसका नाम है, A, B, तो इसे आप denote करेंगे, A, B लिखेंगे, और इस पे यह ऐसा arrow बनाएंगे, एसे denote करते हैं, किसी रे को, ठीक है, आप line segment को कैसे denote करना है, तो line segment आप A, B, लिख सकते हैं, ठीक है, यह simple denotation, आप line segment का ऐसे कर सकते हैं, इस पे कोई भी arrow बनाने की जरुवत आपको नहीं है, ठीक है, ओके, it cannot be produced on either side, यानि एक line segment को किसी भी side पे produce नहीं करते हैं, एंड जो होता है, वो fix होता है, और इसे produce नहीं किया जाता है, ठीक है, रे को एक direction में produce किया जाता है, line को दोनों direction में produce किया जाता है, और line segment को किसी भी direction में produce नहीं किया जाता है, यानि जिसका दो end point हो, वो line segment जिसका एक end point हो वो ray और जिसका कोई भी end point ना हो वो line तो इन तीनों में difference आपको समझ आ गया होगा ठीक है अगर नहीं समझ आया तो आप comment में लिख सकते हैं मैं उसे दुबारा explain करने की कोशिश करूँगा अब एक concept है intersecting lines ठीक है intersecting lines क्या होते हैं अगर कोई दो line ठीक है suppose दो line cut करते हैं ठीक है तो इस cut करने को intersection बोलते हैं ठीक है intersection मतलब होता है to cut और यह जो जिस point पे यह cut करते हैं यह जो point है जिस पे यह दोनों line cut कर रहे हैं इससे कहा जाता है point of intersection ठीक है point of intersection ठीक है इन दोनों line को यह जो line और यह जो line दिख रहा है ठीक है इन दोनों line को कहेंगे intersecting lines AB और PQ यानि AB line है एक और एक line है PQ यह दोनों जो line है वो intersecting line है इस figure के according ठीक है तो intersecting lines आपको समझ आ गया होगा अब एक concept है parallel lines का parallel line का concept मैं अगले video मैं explain करूंगा ठीक है उसके लिए separate video मैंने बनाया है तो आप उस video को भी देखिएगा parallel lines और intersecting lines बहुत important है